फिश इस्पेशल बनाने के लिए थोड़ा सा ओयल लेंगे और उसे गरम करेंगे दो से तीर मिनिट गरम करेंगे और फिर उसके बाद इसमें थोड़ा प्यास डालेंगे इसे लाल करेंगे इसे चला लेंगे लाल करेंगे प्यास को थोड़ा सा और इसमें ऑईल डालेंगे थोड़ा सा काफी बैस फो लेए फिश इस्पेशल इसे चला लेंगे कि लाल करना है हमें प्यास को और यह हमारा रेडिमेड मसाला है जैसा कि हम फिश इस्पेशल में इससे एड़ करेंगे और तो एक चम्मच इसमें हल्दी डालेंगे और यह हमने रेडिमेड मसाले लिया है और लाल मिर्च डालेंगे पिसे हुवी एक चम्मच और गरब मसाला धनिया डालेंगे एक चम्मच थोड़ा सौर इसमें मिलाएंगे थोड़ा सा काली मिर्च इसमें एड़ करेंगे और यह हमारा मसाला है यह हमारा मसाला है इसे हम थोड़ा सा पानी डाल के से चला लेंगे चला लेंगे थोड़ा सा काफी बैस फोड़े मज़िदार है शांदार है यह इस पिश और यह हमारा प्याज है जैसे लाल हो चुका है इसके बाद मसाला डाल के से बोज़ेंगे काफी बैस को शांदार मज़िदार फोड़ेंगे इसे दस मिनिट हम पकाएंगे थोड़ा सा पानी डालेंगे थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाब के मुताबिक और इसे दस मिनिट हम पकाएंगे चला लेंगे पका लेना है में दस मिनिट काफी बैस्ट शांदार मज़िदार फोड़ेंगे आज की हमारे फिश इस्पेशल दस मिनिट इसे हम पकाएंगे थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें और यह हमारा मसाला है जैसे कि हमने इसे पका रहा है और इसमें थोड़ा टमाटर एट करेंगे और पांच मिनिट इस से और भूंज लेंगे पका लेंगे इसे मसाला कच्छा नहीं रखेंगे पका लेना है पांच मिनट इसे और पकाएंगे हम भूंज लेंगे और यह हमारा फिश है तो जैसा कि हमने चार से पांच पानी से इसे धोया है अच्छे से वाश करेंगे वाश कर लेना है हमें थोड़ा भी गंदा ना रहें इसे साफ करेंगे चार से पांच पानी से वाश कर लेना है हमें और यह हमारा मसाला है और जैसा कि बन चुका है अब हम इसे इस तो फीश एड़ करेंगे बन चुका है मसाला हमारा और यह हमारी फीश है इसे मसाले में एड़ कर लेंगे काफी बैस फूड है यह आसान फूड है आज के हमारे और इसे चलाएंगे मसाला लगा लेना है वरे फिश में काफी बैस्ट आसान रेसिप है आज की इजी हूं कोकिंग यह बैस्ट फूड़े शांदारे मसेदारे फिश इस्पेशल मसाला लगा लेना है पूरे में काफी आसान रेसिप है आज की हमारी रेस्टोरेंट इस्टाइल है धाबा इस्टाइल है होम कोकिंग है जैसे कि मैं आज आपको बना के दिखा रहा हूं और इसमें पानी आड़ करेंगे और काफी इजी होम कुकिंगे लिए और इसे चला लेना हमें और यह हमारा मसाला है और हमने इसमें फिश एड़ किया है इसे हम पचीस से तीस मिनटी से पकाएंगे इसे बन कर देंगे पचीस से तीस मिनटी से पका लेंगे फिर इसके बाद हम इसे निकाल लेंगे काफी बैस्ट आसान रिसीपी आज की हमारी जैसे मैं आज आपको बना के दिखाऊंगा पकाएंगे इसे हम पचीस से तीस मिनट और यह आटा हमने इसे भूंजा है थोड़ा सा पांस से दस मिनट आटा ही और इसमें एड करेंगे मसाले में जो आटा हमने भूंजा था उसे एड कर लेना है काफी बैस्ट शानदार मज़ेदार फोड हैं आज के हमारे इसे चला लेंगे हमने थोड़ा सा आटा इसमें भूंज के डाला है ओपर से काफी बैस्ट शानदार फोड़ेए और यह हमारा मसाला जैसा की बंच चुका है हमने इसमें भूंज आटा डाला था भूंज के और यह हमारा गानिशेंग के लिए प्यास है जैसे हमने लाल करके रखा था और उपर से हमने इसे डाल देना है काफे बैस्ट शानदार मज़िदार है फूड हमारे और यह हमारी कोत्मीर है जैसा हम इसमें आड़ करेंगे और यह हमारी रेसिपी है जैसे हमने आज आपको बना के दिखाया अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन दबाना ना भोले ताकि हम इसे तरह आपको हर नई वीडियो बना के दिखाते रहें और हमारी आज के रेसिपी थी फिश स्पेशल जैसा की बन चुकी है यह यह दो परन दो किई और हमारी जैसा की बोले है यह दो लोले है जाएकन तरह दो करें झाते हैं दो अवोले लोले करें आपको हमारा थांपको हमारा थोले अले